पिता, पुत्र और पवित्र आत्मा के नाम पर आमीन। आप सबों को जय यीशु। लूकस के सुसमाचार अध्याय एक वाक्य अड़तालीस में लिखा है, अब से सब पीढ़ियाँ मुझे धन्य कहेगी। अब से सब पीढ़ियाँ मुझे धन्य कहेगी। पवित्र आत्मा से भरकर माँ गाती है, अब से सब पीढ़ियाँ मुझे धन्य कहेगी, क्योंकि सर्वशक्तिमान ने महान कार्य मेरे जीवन में किया है। ओ ईश्वर, मेरे द्वारा इस संसार का मुक्तिदाता का जन्म लेने का उपकरण मुझे बनाया। इसलिए इस संसार आने वाला पीढ़ियाँ सब लोग मुझे धन्य कहेगी। माँ मरियम हमारे लिए एक धन्य स्त्री है। वह केवल यीशु की माँ नहीं, हमारे भी माँ है। हम लोगों ने कल के क्लास में मनन चिंतन किया था, माँ तीन घरों में, तीन जगहों पर रह करके हम लोगों को इस संसार को किस प्रकार मदद करते हैं। जिससे यीशु प्यार करता है वे माँ मरियम को अपने यहाँ स्वागत करते हैं। और कैथोलिक कलीसिया सिखाते हैं, कैटेकिज्म ऑफ कैथोलिक कलीसिया का जो धर्म शिक्षा ग्रंथ 971 के अंदर, 971 के अंदर, इस कारण कलीसिया आदिम काल से ही माँ मरियम को एक विशेष दर्जा कलीसिया में दिया था। एक विशेष आदर सम्मान भक्ति माँ मरियम के प्रति कलीसिया में रहता था। और उस भक्ति को प्रकट करने के लिए सुसमाचार का निचोड़, पूरे धर्म ग्रंथ का निचोड़ हम बोल सकते हैं, जो रोसरी माला, जो माला विंदी जो करता है, पूरे बाइबल का निचोड़ कहते हैं। उसके द्वारा या अन्य मरियन भक्तियों के द्वारा उस माँ मरियम को हम लोग आदर सम्मान देते हैं। माँ मरियम का आदर सम्मान यीशु का आदर सम्मान है, इसलिए हमें कभी इसमें हिचकिचाना नहीं चाहिए। कैथोलिक कलीसिया का धर्म शिक्षा ग्रंथ 971 में ये जो लिखा हुआ बात, जो माँ को आदर सम्मान देना है और माँ का स्वागत हमारे जीवन में होना है, इस विषय में क्यों हमें आदर सम्मान देना है, हमें कैसे मालूम हम माँ मरियम का भक्त है, भक्ति कर रहा है? क्या केवल रोजरी जपने से या अन्य जो भक्त प्रार्थना, भक्ति का जो प्रार्थना वगैरह करने से हम सचमुच में माँ मरियम का भक्त है कि नहीं?
मां मरियम ईश्वर से कैसे जुड़ा है, इसको अगर हम लोग थोड़ा सा देखें, ईश्वरीय गुण यदि मां मरियम में हम लोग पाते हैं, इसका मतलब है मां मरियम ईश्वर से जुड़ा हुआ था। आज सबसे पहला एक, पहला एवं एक मुख्य गुण उनकी जो विशुद्धि के विषय में हम लोग थोड़ा सा मनन चिंतन करते हैं। पवित्र बाइबल के अंदर अनेकों जगहों पर ईश्वर अपना, अपना जो नाम प्रकट करता है वो पवित्रता के साथ जुड़ करके है। यदि हम लोग लेवी ग्रंथ उसके अध्याय 19 वाक्य 2 को पढ़ेंगे, लेवी चैप्टर 19 वर्स 2, वहां पर ईश्वर क्या कहते हैं? पवित्र बनो क्योंकि मैं प्रभु तुम्हारा ईश्वर पवित्र है। ईश्वर कहते हैं अपने को, मैं पवित्र हूं इसलिए तुम पवित्र बनो। पेत्रुस अपना पहला पत्र अध्याय 1 वाक्य 15-16 में, आ, पेत्रुस का first Peter chapter 1 15 and 16 में हम लोग यही पढ़ते हैं, आप सब बातों में अपने को पवित्र रखना है। सब बातों में, सब कार्य पवित्रता का कार्य होना चाहिए। सब बातचीत कर रहा है, सोच विचार है, सब में पवित्रता होना जरूरी है। उसका कारण यही लिखा है वाक्य 16 में, क्योंकि लिखा है ईश्वर ने कहा मैं पवित्र हूं, तुम भी पवित्र बनो। ईश्वर बोलते हैं मैं पवित्र हूं इसलिए तुम भी पवित्र बनो। हम लोग आ, प्रकाशना ग्रंथ उसके अध्याय 4:8 के अंदर भी इसी प्रकार हम लोग पढ़ते हैं, आ, स्वर्ग में स्वर्गदूत निरंतर पवित्र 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 बोल करके ईश्वर की स्तुतिगान करते हैं। यशायाह का ग्रंथ अध्याय 6 वाक्य 2-3 में भी हम लोग पढ़ते हैं, ईसा ईसाया को एक दर्शन मिलता है, स्वर्गीय दर्शन मिलता है। वहां पर स्वर्गदूत निरंतर प्रभु को यही कह करके पुकारता है, पवित्र पवित्र पवित्र। उनकी स्तुति आराधना पवित्र पवित्र बोल करके है। तो प्रकाशना ग्रंथ 4:8, रेवलेशन 4:8 एंड आइजाया चैप्टर 6:3 में भी हम लोग यही पढ़ते हैं, पवित्र पवित्र पवित्र, होली होली होली। तो ईश्वर पवित्र है, हमें भी पवित्र बनना है। इसलिए कलीसिया, कलीसिया ही नहीं, स्वर्गदूत गब्रिएल ये प्रमाणित किया है मरियम पवित्र है।
गब्रिएल का जो प्रणाम करने का जो तरीका, प्रणाम ईश्वर की कृपा पात्री, ईश्वर की कृपा मिलने वाले, ईश्वर की कृपा पात्री, जहां कृपा से पूर्ण है, कृपा परिपूर्ण है, वे उनसे उन्हें बुलाते हैं जहां कृपा परिपूर्ण है, जहां पाप नहीं है। जहां पाप नहीं है उसी को तो पवित्र कहते हैं। जहां ईश्वरीय कृपा भरा हुआ है वहां पाप के लिए कोई स्थान नहीं। एक ग्लास के अंदर यदि भर कर के पानी डालकर रखेंगे, वहां पर एयर भी घुस नहीं सकता है, क्योंकि उसके लिए भी जगह नहीं है, क्योंकि उसके अंदर पानी भरा हुआ है। उसी प्रकार यदि एक व्यक्ति में कृपाओं से भर दिया है ईश्वर ने, तो वहां पर कोई पाप का स्थान नहीं है। इसलिए कैथोलिक कलीसिया सिखाती है मां मरियम का जो जन्म ही निष्कलंक गर्भागमन है। कैथोलिक कलीसिया का धर्म शिक्षा ग्रंथ 490 490 में मां मरियम के निष्कलंक गर्भागमन के विषय में लिखा हुआ है। 91 में 1950 में जब संत पापा ने उसको घोषणा किया, उस समय पर यह बताया गया मरियम का जो पवित्रता है अपना कर्म के कारण नहीं, वो केवल ईसा मसीह से जुड़ करके रहने के कारण मां मरियम का ये पवित्रता आई है। मरियम की पवित्रता ईश्वर से जुड़ करके रहने के कारण है। कैटेकिज्म 492 492 में लिखा हुआ है, मसीह से जुड़ने के कारण, मसीह के कारण, मसीह से मरियम को वो कृपा मिली है। तो पूछेंगे, जब मां मरियम के जन्म लिया कहाँ ईसा मसीह था? कई लोग ये सवाल करते हैं। उस समय पर भी मसीह था। ईसा मसीह की वो जो योग्यता जो इस संसार में मनुष्य बनकर के रहना है, ईसा मसीह में जो योग्यता दिखना है वो अपनी मां में दिखे, ये ईश्वर चाहा। ईश्वर पवित्र है, मसीह पवित्र है, वो पवित्रता अपनी मां में होना है। इसलिए जो जन्म विशुद्धि जो आदिम माता पिता को, आदम और हेवा को जो दिया था, वो ईसा मसीह ने अपनी मां को सबसे पहले दे दिया। जन्म के पहले उन्हें पवित्र करते हुए ईसा मसीह ने उन्हें आ, जो जन्म लेने के लिए निष्कलंक रीति से, पाप रहित रीति से जन्म लेने की कृपा ईसा मसीह ने दिया। इसका मतलब मरियम की जो पवित्रता है वो ईसा मसीह के कारण ही है, मसीह से ही मिला है। और कैटेकिज्म 411 के अंदर लिखा हुआ है, ईश्वर की एक विशेष कृपा मरियम को इस प्रकार मिली, इस कारण अपने जीवन काल में भी पाप से दूर रहने की कृपा उन्हें मिल गया। इसलिए वो कृपापूर्ण होने के कारण, ईश्वर की एक विशेष कृपा उन्हें मिलने के कारण वो इस संसार के जीवन काल में भी कोई पाप नहीं किया, पवित्र जीवन जिए। माता मरियम के बचपन के विषय में बाइबल में नहीं है, लेकिन अनेकों किताब मिलेगा। विशेष रूप से एक बहुत सुंदर किताब है जिसे सब लोगों को पढ़ना चाहिए। अंग्रेजी में उस किताब का नाम है the poem of the man God. Poem of the man God एक स्त्री मरिया वाल्तोर्ता नाम के एक महिला ने लिखा है। ये अपाहिज हो गया था, किसी युवक ने उनके सिर पर लोहे का रोड मारा था। इस प्रकार वो बीमार हो गई और पैरालाइज्ड हो गई, बिस्तर पर पड़ी थी। उस समय पर अनेकों बार ईसा मसीह ने इस मरिया वाल्तोर्ता को दर्शन दिया। माता मरियम के जन्म से लेकर के ईसा मसीह का जन्म पूरा बाइबल में जो बताया हुआ बात और जो बताया नहीं है ऐसे बात, और जो बाइबल के कुछ बात हम लोगों को समझ में नहीं आता, उसको भी मरिया वाल्तोर्ता के द्वारा प्रभु ने खुलासा किया। तो उसके अंदर माँ मरियम के जन्म के विषय में, माँ मरियम के जो बाल्यावस्था, जो मंदिर में जो उनका पालन पोषण किया था, वहां के जीवन के विषय में लिखा। माँ मरियम वहां पर भी एक पवित्र जीवन कैसे जी, इसके विषय में उस किताब के अंदर लिखा हुआ है। मैंने पढ़ा, आ, माँ मरियम यरूशलेम मंदिर में रहते वक्त अन्ना नाम की एक विधवा स्त्री वहां रहती थी, वो माँ मरियम को सिखाते थी। बाइबल के विषय में, मसीह के विषय में यह सब सिखाते थे, मसीह के आगमन के विषय में सिखाते थे। और मरियम को ये सुनकर के बहुत खुशी हुआ, ईसा मसीह का मसीह का जन्म का समय हो रहा है।
और माँ मरियम दिल से चाहने लगे कि जिस घर में उनका जन्म होगा, क्योंकि कोई राजमहल में होगा, उस राजमहल में एक नौकरानी का काम मुझे मिल जाए, ताकि उस बालक यीशु को एक नौकरानी बन करके मैं अपने हाथों में उठा सकूं, उनके साथ खेल सकूं, उन्हें खिला सकूं। इस प्रकार वो हृदय से बचपन से चाहती थी। जब मसीह का जन्म के विषय में आ, उनको पढ़ने के लिए मिला, उन्होंने एक बार अन्ना से एक सवाल किया, ईश्वर को मनुष्यों से सबसे अच्छा कौन सी बात लगता है, मैं वो चीज मेरे यीशु को देना चाहूंगा। तब वो अन्ना ने कहा, ईश्वर पवित्र है। ईश्वर ने मनुष्य को अपना प्रतिरूप सृष्टि किया, अर्थात पवित्रता में जन्म विशुद्धि में सृष्टि किया। लेकिन मनुष्य ने पाप कर अपने उस जन्म विशुद्धि को नष्ट किया। तो ईश्वर चाहता है मनुष्य विशुद्धि का जीवन जिए, पवित्र जीवन जिए। तुरंत मां मरियम बोलने लगे, मैं जीवन के अंत तक पाप नहीं करूंगी, पवित्र जीवन जीऊंगी, कन्या रहूंगी और कभी विवाह कर आ, विवाह नहीं करूंगी। इस प्रकार वो बार बार बोलने लगी। एक निर्णय लिया, बचपन में उन्होंने एक निर्णय लिया पवित्रता का जीवन जीने का, कन्या जीवन के अंत तक बने रहने का एक निर्णय मरियम ने बचपन में निर्णय लिया था, बचपन में। अभी पूछेंगे फिर मां मरियम का विवाह सब हुआ, वो यहूदी जो परंपरा के अनुसार हर स्त्री को मंगनी करवा कर रखना जरूरी था, उसके अनुसार उनका मंगनी हुआ। और ये ईश्वर की एक योजना था, क्योंकि मरियम को ईश्वर ने पहले से चुना था। रोमियो का पत्र दिया है आठ वाक्य अट्ठाईस में हम लोग यही तो पढ़ते हैं, जिसे ईश्वर ने चुना है उसे सब बातों में उनका मदद करता है। मरियम अपने जीवन में निर्णय किया, ईश्वर पवित्र है, उसी प्रकार मुझे भी पवित्र बने रहना है। इब्रानियों का पत्र दिया है बारह वाक्य चौदह में लिखा है, आप पवित्रता की साधना करें। आपको पवित्रता की साधना करना है, क्योंकि पवित्रता के बगैर कोई ईश्वर का दर्शन नहीं कर सकता। कोई भी अपवित्र वस्तु स्वर्ग में प्रवेश नहीं कर सकता। इसलिए हमें पवित्रता की साधना करने की जरूरत है। मां मरियम ने यही किया है, बचपन से पवित्रता की साधना किया। अपने मन में, अपने हृदय में, अपने बातचीत में, अपने व्यवहार में, अपने कामों में वह किसी अपवित्रता को आने नहीं दिया। तेसलुनियों का पत्र अध्याय पांच वाक्य तेईस में क्या लिखा हुआ है? आपका मन, आत्मा और शरीर वो पूर्ण रूप से पवित्र बने रहने की जरूरत है। मैंने एक क्लास लिया था, एक मनुष्य का जो के शरीर, वो एक जो बनावट के विषय में, उनका एक शरीर है, एक मन है, एक आत्मा है। तो ये शरीर को पवित्र रखना है क्योंकि शरीर को जी उठना है। ये नहीं है सोचना है मरने के बाद वो मिट्टी में मिल गया, खत्म हो गया, नहीं। अंतिम समय ईसा मसीह के दोबारा आने में जो मिट्टी में मिला हुआ ये जो शरीर है फिर से जी उठेगा, महिमा में रूप में जी उठेगा और आत्मा के साथ एक बन करके उस आत्मा को एक शरीर देगा। इस प्रकार स्वर्ग का जीवन होगा। तो वो शरीर जी उठने वाला वो शरीर है, उसको पवित्र रखना जरूरी है। और हमारे जो आत्मा है वो कभी मरता नहीं है। ईश्वर ने जो आत्मा दिया है उसको पवित्र रखना है। पवित्रता की साधना करते हुए, पवित्र जीवन जीते हुए उसको पवित्रता में रखना है, अन्यथा उसको फिर नरक जाना पड़े। ईश्वर ने दिया वो आत्मा स्वर्ग राज्य के योग्य जीवन जीने वालों को वो पवित्रता में रखना है। अपना मन, अपने मन के अंदर भी कोई पाप, कोई अपराध नहीं आना चाहिए। कोई सोच विचार हो, कोई ऐसा कर्म हम कभी नहीं करना चाहिए। इस प्रकार पूर्ण रूप से हमें पवित्र रहना है। सेकंड कुरिन्थी चैप्टर सेवन वन में भी ये लिखा हुआ है। दूसरा कुरिन्थी अध्याय सात वाक्य एक में संत पौलुस भी यही लिखता है, अपना शरीर आत्मा की पूर्ण रूप से पवित्रता में। तो इस प्रकार पूर्णता में पवित्र रखने वाली महिला है मरियम। यह मरियम का उदाहरण हम ले सकता है। अपने शरीर को, अपने मन को, अपने हृदय को, आत्मा को सब जीवन के अंत तक पवित्र रखी। इसलिए शरीर के साथ ईश्वर ने उन्हें स्वर्ग में लेकर के गया। आज हमारे लिए वो माँ भी यही कहते हैं, जिस प्रकार माँ एक पवित्र जीवन जी करके हमें दिखाया, उसी प्रकार हमें भी पवित्रता की साधना करने की जरूरत है। माता मरियम जिस प्रकार पवित्र जीवन जिया, इसका साक्षी स्वयं स्वर्गदूत ने दिया। हमें भी एक निर्णय करना है, मेरे जीवन के अंत तक मैं पवित्र रहूँगा। विवाह के बाहर अपने शरीर मन आत्मा को मैला करने वाली कोई वासना का पाप, अशुद्धि का पाप आने नहीं दूँगा। आज बड़े दुख की बात है, बच्चे छोटे बचपन से ही बर्बाद हो रहा है। अन्य लोग उनको बर्बाद कर रहा है और बड़े होने के बाद वो स्वयं फिर बर्बादी में जीवन जी रहा है। पवित्रता का शब्द उनका, उसका अर्थ लोगों को मालूम नहीं है आज। पवित्र जीवन जीने की जरूरत के विषय में कोई सोच नहीं रहा है। कहां अशुद्धता का जगह है, कहां वो मौका मिलता है, इसको ढूंढ करके चलने वाले लोग बन गया। कभी जब बच्चों से बात करते हैं, जो काउंसलिंग वगैरह करते हैं, कभी कभी रोना आ जाता है। कोई कोई बच्चे बचपन से ही इतना बर्बाद होकर के पड़ा है। वासना जैसे पाप, व्यभिचार जैसे पाप, हाँ, कई लोग इस प्रकार के जो पाप के अंदर शैतान में पड़ करके अपने जिंदगी को बर्बाद कर कर रखा है। हमें एक निर्णय करना है, जैसे मां मरियम ने निर्णय किया। बाइबल के अंदर ऐसे कई लोगों का उदाहरण हमें मिलेगा। जैसे दानियेल का उदाहरण ले लो। दानियेल ने कुछ निर्णय किया पवित्र रहने का, नशा ना करने के विषय में और प्रार्थना करने के विषय में, मूर्ति के सामने दंडवत ना करने के विषय में जो निर्णय किया। पुराना विधान में जोसेफ, उनका भी एक निर्णय था, ये जो व्यभिचार से दूर रहने का। उस व्यभिचार करने का अवसर जोसेफ के जीवन में आया। जोसेफ को पोतीफर का पत्नी पकड़ा भी था, आओ बोल करके, लेकिन उनके हाथ से वो भागते हैं, क्योंकि वो पवित्रता की साधना करने वाले। इस प्रकार पवित्रता की साधना कर पाप से, व्यभिचार से वो दूर भागा। प्रवक्ता ग्रंथ इक्कीस दो और तीन में सांप के सामने की तरह दूर भागो। वो व्यभिचार के पाप से वो दूर भागने के कारण वो उस मिस्र देश का गवर्नर बन गया, second in commandment, command second in command राजा के बाद दूसरा व्यक्ति के रूप में वो वहां बनने के पीछे का कारण है, जोसेफ इस अपवित्रता से दूर भागा, पवित्रता की साधना किया। हम यही साधना करना है। उसके लिए आज मां मरियम हमारे लिए विनती कर रहा है, उदाहरण बनकर के दे रहा है। मरियम अपनी पवित्रता हमारे लिए उदाहरण बना करके दिया।
वो जीवन के अंत तक पवित्र रही, कुंवारी रही। कैथोलिक कलीसिया अपने धर्म शिक्षा के अंदर किस प्रकार मां मरियम कुंवारी रही, इसके विषय में भी हमें सिखाते हैं। कई लोग उसके अपवाद में माता मरियम को अनेकों बच्चे हुआ ये सब बोल करके उनके ऊपर कीचड़ फेंकते हैं। ये अच्छी बात नहीं है। बाइबल के अंदर यीशु के अन्य भाई बहन के विषय में जो लिखा हुआ है, उनका कसिन ब्रदर कसिन सिस्टर्स हैं। माँ मरियम का या संत जोसेफ का जो भाई बहनों का जो बच्चे हैं, जैसे हम लोग भी जो कसिन ब्रदर या सिस्टर, उनको मेरा बहन है, मेरा ये भाई है, यही कहते हैं। बाइबल के अंदर ये हम लोग प्रूफ कर सकता है। अनेकों लोग माँ मरियम के ऊपर, यीशु की माँ, ईश्वर की माँ, उनके ऊपर कीचड़ फेंकने के लिए यही बोलते हैं, वो अनेकों प्रसव किया। जोसेफ भी बड़े जल्दी मर गया, इनके बाद वो पांच छह और प्रसव करने के लिए कौन सा व्यभिचार में गया, सोचने वाली बात है। तो इस प्रकार का विचार ये जो अपवित्र जीवन जीने वाला लोग बोलते हैं, हमें निर्णय करना है, मेरे शरीर को अपवित्र करने वाला कोई काम मैं नहीं करूंगा। जैसे माता मरियम अपने आ, जो गुरु जो सिखाता था मंदिर में उसका अनुसरण किया और ईश्वर के बारे में जानने का और ईश्वर जैसे पवित्र रहने का एक निर्णय किया। हमें भी पवित्र बाइबल को रोज पढ़ना है, ईश्वर को जहां जहां ईश्वर के वचनों को सुनने का जहां जहां मौका है उसको सुनना है और उस वचन के अनुसार अपने जीवन को अर्पित करना है। बार बार पाप स्वीकार कीजिए। यदि मन में भी कोई बुरे विचार आता है उसके लिए पाप स्वीकार कीजिए। बार बार उसको बोलना है, मेरे मन में ऐसे ऐसे बुरे विचार आता है, मैंने ऐसे ऐसे गलत बातें किया है। जो भी हमारे से गलती होता है उसको बार बार एक पुरोहित के पास जाकर के पापों को स्वीकार करते हुए हम इस पवित्रता में आगे बढ़ सकता है। और रेगुलर कन्फेशन के साथ साथ हम यदि रोज मिस्सा बलिदान में भाग ले सकता है, इतवार को तो सबों को जाना ही जाना है, लेकिन उसके अतिरिक्त में हम लोगों को रोज की मिस्सा बलिदान कोशिश कीजिए, यदि संभव है रोज मिस्सा बलिदान में जाकर प्रभु ईसा मसीह को रोटी दाखरस के रूप में हम जब स्वीकार करेंगे, जहां ईसा मसीह आएगा हमारे अनगिनत पाप मिट जाता है। उस मसीह को वो रोटी के रूप में हमें रोज लेके आने की कोशिश करना, उसमें कृपा अनुग्रह आशीष मिलता है।
कलीसिया सिखाते हैं, यदि आप कम से कम आधा घंटा रोज बाइबल पढ़ेंगे तो आपको विशेष अनुग्रह आशीष कलीसिया द्वारा भी दे रहा है, दंडमोचन दे रहा है, दंडमोचन मिल रहा है, पाप क्षमा मिल रहा है। और हमें एक आदत रखना है बाइबल को एक साइड से पढ़ करके जाने के लिए। अनेकों लोगों को है आंख बंद किया, खोला, थोड़ा सा पढ़ लिया, खत्म हो गया, बाइबल पढ़ लिया। नहीं, ये गलत बात है। हमें बाइबल को एक साइड से सबसे पहले नया विधान को कई बार पढ़ करके खत्म कीजिए। कम से कम एक अध्याय एक साइड से पढ़ना शुरू कीजिए, ध्यान रख करके जो नोट करना है नोट करते हुए, ऐसे ऐसे बाइबल को पढ़ते हुए समझते हुए हम जब पढ़ेंगे तब प्रभु की कृपा आशीष हमें मिलेगा। ईश्वर जो हमें पवित्र करना चाहता है इस वचनों के द्वारा। यूहन्ना के सुसमाचार अध्याय 15 वाक्य 3 में लिखा है, जो वचन तुमने सुना वो तुम्हें पवित्र किया, शुद्ध किया। जो वचन जब हम सुनते हैं और पढ़ते हैं, इस समय पर हम अपने आप पवित्र होते जाता है। तो हम कोशिश करेंगे पवित्रता की साधना करने के लिए, माता मरियम के उस पवित्रता को अपने जीवन में उतारने के लिए। आइए हम अपनी आंखों को बंद करें। जैसे माँ मरियम निष्कलंक रीति से गर्भधारण कर इस संसार में आया, पाप रहित रीति से, उसी प्रकार हमें भी कोशिश करना है अपने जीवन में जो गलतियां हो उसके लिए पाप स्वीकार करते हुए एक अच्छा पवित्रता का जीवन जीने के लिए। ईश्वर ने विशेष कृपा जैसे मरियम को दिया पाप से दूर रहने के लिए, हम हर एक को प्रभु अपने आत्मा के द्वारा एक कृपा देता है, हम अपने शरीर को पवित्र बनाए रखें। कोई नशा करते हुए या वासना का पाप में गिरते हुए स्वयंभोग के द्वारा हो, हम अपने शरीर को मैला होने नहीं देंगे। निर्णय कीजिए, चाहे कितना भी कष्ट उठाना पड़े इसके लिए, कितना दोस्तियां तोड़ना पड़े इसके लिए, लोगों से दूर रहना क्यों ना पड़े, मोबाइल इंटरनेट को क्यों ना बंद करना पड़े, मैं ऐसा पाप में नहीं गिरूंगा। एक निर्णय कीजिए। अनेकों बच्चों का जिंदगी बर्बाद है। एक निर्णय कीजिए, एक अच्छा पाप स्वीकार करते हुए दोबारा ऐसा गलती ना करने का निर्णय करेंगे और एक पवित्रता का साधना करेंगे। केवल वैवाहिक जीवन में जो कार्य होना है वो विवाह के अंदर, उसके बाहर नहीं। पवित्रता की साधना जीवन के अंत तक करने का निर्णय कीजिए।
माँ मरियम हमारे लिए मदद करेगा। हमारे घर में हमारे साथ रहने वाली माँ, यीशु का, ईश्वर की वो पवित्रता धारण करने वाली वो माँ, ईश्वर की विशेष कृपा प्राप्त वो माँ हमारे भी मदद करेगा पवित्र रहने के लिए। पिता, पुत्र और पवित्र आत्मा के नाम पर आमीन। आप सबों को जय यीशु।